जो actual landfall process है, वो evening में शुरू होगा और midnight टक चालू रहेगा After the landfall, फिर ये नर्थीज दिशा में इसका गती चालू रखेगा और धिरे धिरे, weak होते हुए, काल सुबै को इसका wind speed 70 to 80 km अवर, gusting to 90 km अवर हो जाएगा जिसका जो associated weather है, जो पहले हम बोले हैं कि कोच में सबसे ज़्यादा severe weather होगा जैसे कि heavy to extremely heavy ankle हो सकता है, wind speed 115 to 125 km अवर, gusting to 140 km हो सकता है tidal wave 2 to 3 meters, postal area में inundation करा सकता है और ये बारिश से lowling area में भी inundation हो सकता है और जैसे हम पहले बोल के रखे हैं, ये जो wind speed है, इसमें structural damage हो सकता है hots, slumps, mud house, asbestos house, teen house, wardings, large scale damage हो सकता है tree of rooting हो सकता है, branch breaking हो सकता है और telephone poles, electric poles, operating bending को सकता है इसके लिए हम ये advice सभी जारी रखे हैं कि कोई बाहर नहीं घुमना चाहिए, specially cost district और gulf of cost को लगे हुए जितना districts है जैसे कि पोरबंदर और देवभुमिद्वार का, जामनगर, राजकोट, मुरवीम ये सभी district सबसे ज़्यादा impact होने का समावना है इसलिए कोई लोग बाहर नहीं घुमना चाहिए, कोई transport चलना नहीं चाहिए air transport, rail air transport, surface transport सभी regulated होना चाहिए इसके साथ साथ जो offshore operation है और offshore industries है उनका activity भी regulated होना चाहिए कोई समुदर गंदर नहीं जाना चाहिए, सुरतर इक सुबह तक और सभी safe place में रहना चाहिए